दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा सत्तू क्या होता है, सत्तू के प्रकार और गर्मियों में सत्तू लेने से, खाने से क्या क्या फायदे होते हैं आदि के बारे में।
गर्मी का एक दिव्य पेय सत्तू। दोस्तों, भारत प्राचीन काल से ही आहार विहार के मामले में बहुत आगे रहा है। यहाँ पर पूरा समाज जाने अनजाने आयुर्वेद की जीवन शैली जीता है। उसे बहुत अच्छी तरह से ज्ञात है कि ज्ञान है कि किस प्रकार से अपना आहार विहार करना है, किस मौसम में कैसा आहार विहार करना है, सुबह दिन रात का कैसा भोजन होना चाहिए, कैसा भोजन खाना है आदि। इसी आहार में आज हम बात कर रहे हैं इस मौसम गर्मियों में एक स्वास्थ्यवर्धक, शक्तिवर्धक प्राकृतिक पेय सत्तू के बारे में विस्तार से। दोस्तों, आज भारत के साथ विश्व में इस शक्तिवर्धक, स्वास्थ्यवर्धक पेय का भरपूर उपयोग होता है। इसीलिए दोस्तों, हमें अपनी प्राचीन परंपरा, संस्कृति, सभ्यता पर गर्व होना चाहिए, जिन्होंने इस प्रकार के पेय पदार्थों की खोज की। गर्मी में फिट रहने के लिए सत्तू का शरबत पीजिए और इसके फायदे, हेल्थ बेनिफिट ऑफ सत्तू। दोस्तों, गर्मी समर के मौसम में लू और डिहाइड्रेशन यानी शरीर में पानी की कमी से बचने के लिए आप सत्तू का शरबत ज़रूर पीजिए। यह आपके शरीर को अंदर से ठंडा रखने के साथ आपको दिन भर एनर्जी से भरपूर रखेगा। इसके अनेक फायदे, हेल्थ बेनिफिट ऑफ सत्तू। दोस्तों, सत्तू शरीर की गर्मी में शीतलता प्रदान करता है, शरीर को ठंडा रखता है और दिन भर एनर्जी देता है। देसी प्रोटीन ड्रिंक्स के रूप में मशहूर सत्तू का प्रयोग इन दिनों शहरों में भी खूब किया जा रहा है। यह गर्मी समर के दिनों में इसका इसको सुपर कूल तो रखता ही है, आपको दिन भर एनर्जी से भी भरपूर बनाए रखता है। इसे खाने से शरीर को ठंडक मिलती है और गर्मी के मौसम में प्यास बुझाने में भी यह काफ़ी अच्छा काम करता है। सत्तू का नाता मुख्य रूप से बिहार और भारत के ग्रामीण क्षेत्रों से जुड़ा है, लेकिन इसके बेहतरीन स्वाद, टेस्ट के टेस्ट और इसके गुणों बेनिफिट को देखते हुए आज यहाँ देश में ही नहीं दुनिया के कई हिस्सों में बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है।
सत्तू क्या है? दोस्तों, सत्तू दो प्रकार के होते हैं, जिसमें से एक है चने ब्लैक ग्राम की सत्तू और दूसरा है जौ मिला सत्तू। इसको बनाने की विधि या प्रक्रिया तो सबसे पहले चने और जौ को बालू वाली भुनाई में भुना जाता है, फिर इसे भूसी समेत पीसा जाता है। इसे छाना नहीं जाता और इस वजह से फाइबर से भरपूर होता है। कैसे करते हैं सत्तू का प्रयोग? तो सत्तू खाने के कई तरीके हैं। पारंपरिक तरीकों की बात करें तो इसे आप मीठे या नमकीन शरबत के रूप में पी सकते हैं। इसके लिए आप एक गिलास पानी में दो चम्मच सत्तू, नमक या चीनी, नींबू का रस और भुना जीरा पाउडर मिलाकर मिक्स कर लीजिए। इसे पीने से आप गर्मी में लू, डिहाइड्रेशन जैसी समस्याओं से बचे रहेंगे। सत्तू को सत्तू को लिट्टे और पराठे के रूप में भी खाया जाता है। आप इसका नमकीन और मीठा लड्डू भी बनाकर खा सकते हैं। सत्तू में है कई पोष पोषक तत्व। सत्तू में fibre, iron, manganese, protein, magnesium और लो सोडियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह शरीर को गर्मी में शीतलता या ठंडा प्रदान करता है और दिन भर एनर्जी देता है, जिस वजह से इसे प्रोटीन ड्रिंक्स और एनर्जी ड्रिंक्स के रूप में भी पिया जाता है। इसे डायबिटीज़ के मरीज़ भी खा सकते हैं, पी सकते हैं। यह आंतों को हेल्दी रखने के लिए बेहतर फायदेमंद है। सत्तू को खाने के फायदे। नंबर एक, वज़न घटाने में कारगर। दोस्तों, वज़न कम करना चाहते हो तो आप सत्तू को अपने डाइट में शामिल ज़रूर करिए। अगर आप इसे ब्रेकफास्ट के रूप में पीते हैं तो यहाँ आपके मोटापे, ओबेसिटी को कम करने में आपकी मदद करेगा। इसके सेवन से आपको भरपूर एनर्जी भी मिलेगी और घंटों तक आपको भूख भी नहीं लगेगी। नंबर दो, पाचन शक्ति को बनाता है मजबूत। दोस्तों, सत्तू में भरपूर फाइबर होता है जो पेट और आंतों को साफ रखता है। दरअसल यह आंतों में जमी चिकनाई को आसानी से निकालने में मदद करता है। इसके सेवन से कब्ज की समस्या भी दूर होती है। नंबर तीन, डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हो तो आप बिना किसी चिंता के ठंडे सत्तू का सेवन कर सकते हो। ये ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है और ब्लड प्रेशर को भी नियमित रखता है।
काले चने से तैयार सत्तू की उच्च मात्रा में फाइबर होता है, जो हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या से भी आपको बचाता है। सत्तू एक लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले ड्रिंक्स है, जो डायबिटीज़ रोगियों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। नंबर चार, बच्चों के ग्रोथ में फ़ायदेमंद। दोस्तों, ग्रोइंग एज के बच्चों के लिए सत्तू रामबाण है। यह बढ़ती उम्र के बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। सत्तू में protein, vitamin A, carbohydrate, minerals, fibre आदि भरपूर मात्रा में होती है, जो बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में बहुत फ़ायदा देती है। इसलिए बच्चों को इसे ज़रूर देना चाहिए। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे Lakhera Ayurveda को। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और लेते रहिए योग आयुर्वेद स्वास्थ्य संबंधी नई नई जानकारियाँ। नमस्कार।